तो आवाज़ सबको अच्छे से आ रहा है ना?
Yes sir.
Yes sir.
और जो और लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे।
Yes sir, दिख रहा है सर।
Yes sir, दिख रहा है सर।
ओके, फिर अच्छा हम फिर से स्टार्ट करते हैं अपना क्लास। तो welcome to the class. तो हम क्या पढ़ रहे थे, हम डिस्कस कर रहे थे rearrangement रिएक्शंस के बारे में। तो आज और दो rearrangement रिएक्शन हम पढ़ने जा रहे हैं, Wagner–Meerwein rearrangement और बेंजिल Benzilic acid rearrangement. ये दो इंपॉर्टेंट rearrangement हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज। एक सिंपल सा है, थोड़ा सा हम प्रॉब्लम पे ही जोर देंगे ताकि इन क्वेश्चंस को आप इजीली सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो Wagner–Meerwein rearrangement एक्चुअली क्या होता है, आ, जैसे कि कोई अल्कोहल्स है, हाँ, अल्कोहल्स को अगर हम एसिड के साथ ट्रीट करते हैं, सिंपली मैं बेसिक से शुरू करता हूँ। जैसे ये कोई अल्कोहल है सी एच थ्री है ना, और यहाँ पे आपका इस टाइप का आ, कोई कंपाउंड है सी एच थ्री है, और यहाँ पे आपका सी एच थ्री है, ठीक है, और C H two O H type का कंपाउंड, नियोपेंटाइल टाइप का, नियोपेंटाइल जिसको बोलते हैं, इस टाइप का कोई कंपाउंड है। तो यहाँ पे एक चीज़ हमने डिस्कस किया था कि अगर हम व्हाट इसको अल्कोहल को एसिड के साथ ट्रीट करते हैं तो एसिड इसके लोन पेयर पे अटैक करते हैं, ओ एच टू बनते हैं और यहाँ से एलिमिनेशन हो जाती है। एलिमिनेशन होने के बाद एक कार्बोकेटाइन जनरेट होता है, ठीक है। अब इस कार्बोकेटाइन का फेट दो टाइप का हो सकते हैं, या तो सिंपली सबस्टिट्यूट होते हैं, सबस्टिट्यूट का मतलब इस पॉजिटिव चार्ज पे कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि न्यूक्लियोफाइल को अटैक करने का कि ये न्यूक्लियोफाइल एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल हो, तभी वो वहां पे इजीली अटैक कर पाएगा। दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि अगर इस सी एच टू के पास कोई अल्फा हाइड्रोजन हो तो उस अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव करके, से फॉर एग्जांपल ये वाला मैं ये देता हूँ, यहाँ हाइड्रोजन रखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ से एक एच पॉजिटिव लॉस करवा देते हैं, या आ, यहाँ पे क्या हो जाते हैं, फिर एक अल्कीन बन जाता है, ठीक है। लेकिन जो ये अल्कीन बन रहा है या सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बन रहा है, ये और कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं जब आपका अल्काइल ग्रुप अटैच हो, एराइल ग्रुप अटैच हो, तो इसमें और कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमने इससे पहले वाले रिएक्शन पिनाकोल पिनाकोलोन rearrangement में हमने देखा कि एक स्टेबल कार्बोकेटाइन बनने के लिए हाइड्राइड शिफ्ट होता है, फिनाइल शिफ्ट होता है, मिथाइल शिफ्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको जब बाद में एलिमिनेशन प्रोडक्ट बने चाहे सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट बने, वो क्या बन जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आपको प्रोडक्ट बनने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो यानी रीअरेंज हो जाते हैं। एक्चुअली फर्स्ट स्टेप में आपका कार्बोकेटाइन जनरेट होता है, फिर कार्बोकेटाइन को अगर चांसेस हो स्टेबलाइज होने की तो वहां पे वन टू हाइड्रेट शिफ्ट होता है या वन टू मिथाइल शिफ्ट होता है, ये वाला हमने डिस्कस किया है।
ठीक है, तो ओवरऑल हमें एक क्या बन जाते हैं, या सारे के सारा रीअरेंज प्रोडक्ट बन जाते हैं या थोड़े से हमें रीअरेंज प्रोडक्ट वहाँ पे बन जाते हैं। इस टाइप के rearrangement को जिसमें आपका कार्बोकेटाइन रीअरेंज होके आपको क्या बनते हैं, रीअरेंज प्रोडक्ट बनते हैं, इसी पूरे कैटेगरी में आपका Wagner-Meerwein rearrangement होते आते हैं। ठीक है, तो एक्चुअली जो ये रिएक्शन है इसको हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, reaction involving change in the carbon skeleton through rearrangement of the carbocation. यानी ऐसे रिएक्शन जिसमें कार्बन का ही स्केलेटन क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। जैसे कार्बन यहाँ पे था, ये कार्बन यहाँ पहुँच गया है ना, कार्बन का स्केलेटन यहाँ पे टोटली चेंज हो जाते हैं through the arrangement, rearrangement of carbocation. लेकिन एक चीज मैंने बार बार कहा कि कार्बोकेटाइन ऐसे ही वहाँ पे रीअरेंज नहीं होगा, इसके लिए एक ड्राइविंग फोर्स होना चाहिए। वो ड्राइविंग फोर्स क्या है हमारा, स्टेबल है ना। तो इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने पहले ही कहा है आपको कि कार्बोकेटाइन ऐसे ही आपको रीअरेंज नहीं होते हैं, रीअरेंज प्रोडक्ट नहीं होते हैं तब जब तक वो कार्बोकेटाइन वहाँ पे स्टेबलाइज ना हो। और मोस्ट ऑफ the cases क्या होता है कि अगर आपका न्यूक्लियोफाइल एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल नहीं होगा तो बीटा पार्ट से एक हाइड्रोजन निकल जाता है, जिसकी वजह से आपको जो प्रोडक्ट बनते हैं वो अल्कीन बनते हैं, जो हम आगे डिस्कस करेंगे अल्कीन कैसे बनते हैं। ठीक है, और अल्कीन अगर बन रहा है, कौन सा अल्कीन बनेगा? अगर आपको दो चांसेस है, दो बीटा हाइड्रोजन है, कौन सा अल्कीन ज्यादा बनेगा, वो कौन सा रूल यहाँ पे आपको गाइड करता है, वो गाइड करने वाला रूल जो है वो ज़ेडसेव रूल है। ठीक है, इसके बाद कभी कभी डिफरेंट पॉजिटिव ग्रुप लॉस्ट हो जाते हैं इंस्टेड ऑफ प्रोटॉन। प्रोटॉन के बगैर भी कुछ और ग्रुप, जैसे कि यहाँ पे मैंने अल्कोहल में देखा था कि अल्कोहल में आपको दिखाया था, आ, जैसे OH पे प्रोटॉन ने अटैक किया, यहाँ से वाटर निकल गया, यहाँ पे लीविंग ग्रुप क्या था, वाटर था। किसी किसी में आपने देखा कार्बोकेटाइन बनने के लिए आ, आपका OH होना जरूरी नहीं, कोई और गुड लिविंग ग्रुप हो सकता, ब्रोमीन हो सकते हैं, क्लोरीन हो सकते हैं, N2 हो सकते हैं, एजो कंपाउंड्स में। इसी तरह से जब बाद में लॉस हो जाते हैं, कोई ग्रुप लॉस्ट होती है तो वहाँ पे प्रोटॉन भी लॉस होते हैं, इसी वजह से डबल बॉन्ड बनते हैं, या प्रोटॉन के बगैर दूसरा भी ग्रुप लॉस हो सकता है। जस्ट एक मैं इस इस रिएक्शन में क्या क्या हमें या दिमाग में रखना है वो चीज़ें मैं पहले डिस्कस कर रहा हूँ, तो इसीलिए इसको आप थोड़ा सा फोकस करेंगे। ठीक है, तो बहुत कम चीज़ ऐसा होता है जब न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं इंस्टेड ऑफ प्रोटॉन। तो मैंने कहा था न्यूक्लियोफाइल को अटैक करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल अच्छा कंडीशन होना चाहिए तभी करते हैं, लेकिन मैक्सिमम केस में प्रोटॉन लॉस हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको क्या बनते हैं, अल्कीन बन जाते हैं। ठीक है, The nucleophile में भी वाटर आपका न्यूक्लियोफाइल आपका वाटर हो सकता है, क्योंकि जैसे आपका कार्बोकेटाइन बन गया, है ना, आपने कार्बोकेटाइन जनरेट की, जनरेट करने के बाद वाटर ऐसे मीडियम था, सॉल्वेंट था, ठीक है, एज ए सॉल्वेंट ये इस कार्बन पे अटैक भी कर सकते हैं, तो ये एक्ट एज न्यूक्लियोफाइल है ना, तो एक आपको सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट वहाँ पे बन जाते हैं, एक रीअरेंज अल्कोहल बन जाते हैं कभी कभी, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक यहाँ पे ही डिस्कस करके जाते हैं, चलो ये वाला केस है, ये वाला किस्सा है, सी एच यहाँ पे ऐसे करेंगे, नियोपेंटाइल वाला मैं यहाँ फिर से यही एक्सप्लेन करूँगा तो और क्लियर हो जाएगा। से अगर हमने इसको एसिड के साथ ट्रीट किया तो एसिड इस लोन पेयर पे अटैक करेगा तो क्या बनाएगा भाई, यहाँ पे O H two, O H two यहाँ से निकल जाएगा in the form of water, तो बनेगा हमें क्या यहाँ पे C H three, C H three, C H three, C H two पे पॉजिटिव चार्ज आता है, ठीक है। अब यहाँ हमें बोल रहा है कि आपका न्यूक्लियोफाइल ऐसे वाटर इस पे अटैक कर सकते हैं, तो बनेगा क्या आपको, अगर आपके वाटर ने पहले ही कार्बोकेटाइन पे अटैक किया तो बनेगा आपको C H three, C H three, C H two, O H two आएगा, ऐसे ओ एच, यहाँ पॉजिटिव चार्ज होगा, ये लॉस करेगा फिर से, तो आपको फिर से प्रीवियस प्रोडक्ट वापस बनेगा, ठीक है। दूसरा पॉसिबिलिटी यहाँ पे क्या चांस है, यहाँ पे और एक चांसेस ये है, आपका ये प्राइमरी कार्बोकेटाइन हाईली अनस्टेबल है, तो यहाँ से ये मिथाइल शिफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आपको एक आपको टर्शरी कार्बोकेटाइन बनता है। यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे C H two, C H two पे आप क्या आ गया सी एच थ्री, ये वाला आपको कार्बोकेटाइन बन सकता है। उस समय क्या अगर आपका न्यूक्लियोफाइल ने अटैक किया होगा, जैसे वाटर होगा, क्योंकि वाटर क्यों अटैक कर सकते हैं, वाटर पूरा सॉल्वेंट में मैक्सिमम वही है, है ना, आपका वाटर हो सकते हैं, हाइड्रोक्साइड हो सकते हैं, तो ये इसके चांस ज़्यादा होते हैं इस पे अटैक करने के। तो C H three, C H three और C H two, C H three ये है, ये पीछे चला जाएगा एक मिनट, यहाँ पे आपका C H two, C H three है यहाँ पे, इसको मैं दोबारा यहाँ पे बना रहा हूँ, हाँ। यहाँ से यहाँ आ जाना आप लोग, तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको C H three, C H three, अगर वाटर ने यहाँ अटैक किया तो ओ एच यहाँ आएगा और आपको रीअरेंज्ड अल्कोहल मिल जाता है। जो आपका प्रीवियस अल्कोहल था, स्टार्टिंग अल्कोहल, यहाँ पे ओ एच था कार्बन नंबर वन पे, अब कार्बन नंबर टू पे आपको टर्शियरी अल्कोहल मिल गया। तो इस तरीके से आपको रीअरेंज प्रोडक्ट मिल जाते हैं। लेकिन इसकी जगह पे यहाँ पे पॉसिबिलिटी है ये क्या हो जाए, इसका आ, बीटा हाइड्रोजन की एलिमिनेशन हो जाए, जैसे ये वाला केस है, यहाँ पे ये वाला बन गया, ये वाला देखिए आप इस वाले पार्ट को, यहाँ पे क्या है सी एच थ्री है सी एच थ्री है, और यहाँ पॉजिटिव चार्ज है, और यहाँ पे आपका एच है बीटा हाइड्रोजन इसके नेक्स्ट वाला, और यहाँ पे सी एच थ्री है ये वाला, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे एक, एक बार एक्सप्लेन ही करके जाता हूँ यहाँ पे। हम्म, ये वाला किस्सा। सी एच थ्री है आपका, सी पे पॉजिटिव चार्ज था। रीअरेंज वाला तो आपको समझ में आ गया, वहाँ पे न्यूक्लियोफाइल आपका एज आपका solvent as a nucleophile attack करते हैं कभी कभी तो आपको रीअरेंज अल्कोहल ही मिलेगा। शुरुआत में आपने अल्कोहल से शुरू किया था, बाद में भी आपको अल्कोहल मिलता है। यहाँ पे देखिए ये वाला कार्बोकेट, इसमें आपको एलिमिनेशन भी प्रोडक्ट मिलता है। आपका कोई वीक बेस इथॉक्साइड टाइप का होगा तो वहाँ पे आपको रीअरेंज प्रोडक्ट मिलते हैं। देखिए रीअरेंज कैसे, ये वाला मैं सी एच टू लिख देता हूँ यहाँ पे। ये आपका मेन कार्बन है, इसके बगल वाले कार्बन को हम अल्फा कहेंगे, ठीक है। और आ, यहाँ पे क्या है, ओ सॉरी, ये थोड़ा सा हमने फंक्शनल ग्रुप को ही छोड़ दिया, सी एच टू यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका मेन जो ग्रुप है अल्फा यहाँ से शुरू हो रहा है, और ये आपका बीटा हाइड्रोजन है। बीटा पे क्या है, बीटा, इसके नेक्स्ट वाले ये आपका बीटा है। देखिए इसमें भी बीटा हाइड्रोजन है, इसमें भी, भी। अगर ये वाला बीटा हाइड्रोजन लॉस हो जाए in the form of H positive minus H positive, weak base आके इसको इजीली इस एसिडिक प्रोटॉन को ले जाते हैं, तो आपको क्या मिलेगा, C H three C H three, अब यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा और C H C H three ये वाला प्रोडक्ट मिलेंगे। या इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, थोड़ा सा आपको रूल को थोड़ा सा ये करने के लिए सी एच थ्री मैं ऐसे लिखूँ और यहाँ पे इसको ऐसे लिखेंगे, चलो सी एच थ्री है अपना और एच है, ऐसे लिखेंगे। दूसरा पॉसिबिलिटी, अगर ये वाला हाइड्रोजन बीटा हाइड्रोजन एलिमिनेट हो जाए तो एच दो ऑलरेडी इसके पास है, एच डबल बॉन्ड यहाँ आएगा C H three C H three, ठीक है। इस टाइप का आपको प्रोडक्ट यहाँ पे, सॉरी यार यहाँ पे ये डबल बॉन्ड हमने कुछ ज्यादा ही जल्दी लगा दिया, यहाँ पे सी यहाँ से निकल गया C H double bond C H three यहाँ पे है, अभी इसको हमने छोड़ दिया ना, सी एच टू सी एच एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे इसको हम क्या बोलते हैं? हाईली सबस्टिट्यूटेड है। हाईली सब यानी कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पे सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे एक अल्काइल दो, तीन अल्काइल ग्रुप है, सिर्फ़ एक हाइड्रोजन है। यहाँ पे एक ही साइड पे सब्स्टिट्यूशन है, बाकी सेकंड इस साइड में कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं है। तो ज़ेटसेव रूल के हिसाब से हमें बोलते हैं, वो अल्कीन सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है जो हाईली सब्स्टिट्यूटेड हो, हाईली सब्स्टिट्यूटेड हो। तो हाईली सब्स्टिट्यूट ये है तो ये वाला अल्कीन ज़्यादा बनेगा और ये वाला अल्कीन क्या बनेगा? कम बनेगा एस एज पर ज़ेटसेव रूल ठीक है? तो आपको यहाँ पे एलिमिनेशन भी हो सकता है सब्स्टिट्यूशन भी हो सकते हैं। लेकिन एलिमिनेशन होता है तो अगर बीटा हाइड्रोजन दो है तो अकॉर्डिंग टू ज़ेटसेव रूल जो अल्कीन ज़्यादा सब्स्टिट्यूटेड होते हैं वो ज़्यादा होते हैं as compare to less substituted वो क्यों? वो रीज़न हमने हाइपर कंजुगेशन में पढ़ा था। जितने सब्स्टिट्यूशन होते हैं, उतना ही इसमें इजीली हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बहुत बनते हैं, जिसकी वजह से वो मोर एंड मोर स्टेबलाइज होता जाता है। ये चीज़ हमने डिस्कस किया है। तो इसी को आप यहाँ पे याद रखेंगे। इस चीज़ को हम आगे डिस्कस करेंगे। आप दिमाग में यही रखेंगे। फ़िलहाल यहाँ पे हमें डिफरेंट टाइप्स के आपको पॉसिबिलिटीज़ है आपको प्रोडक्ट बनने की। ठीक है? तो यहाँ आप ये वाला। Rearrangement is usually predominant in neopentyl rearrangement कब होता है? जब नियोपेंटाइल होगा या नियोफिनाइल नियोपेंटाइल तो मैंने बनाया नियोफिनाइल का मतलब है इसी पेंटाइल टाइप का ही है। सी एच थ्री है आपका आ, यहाँ पे सी एच थ्री भी है। यहाँ पे आपका फिनाइल रिंग होगा और यहाँ पे ऐसे होगा आपका अल्कोहल ये नियोफिनाइल टाइप का। इन टाइप अगर आपको ऐसे टाइप ऑफ़ सबस्ट्रेट मिलता है तो डेफिनेटली वहाँ पे क्या हो जाएगा? वहाँ पे आपको rearrangement हो जाएगा कार्बोकेटाइन की और आपको रीअरेंज प्रोडक्ट मिलेंगे, ठीक है? और यूजुअली आपको यहाँ सब्स्टिट्यूशन आसानी से नहीं होते सब्स्टिट्यूशन के लिए डिफरेंट कंडीशन होना चाहिए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होना चाहिए तभी वो वहाँ पे अटैक करेंगे। लेकिन आसान सा यहाँ पे क्या होता है एलिमिनेशन जिसकी वजह से आपको लास्ट में एक अल्कीन प्रोडक्ट यहाँ पे बन जाता है, ठीक है? तो ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन था। आ, किसका? Wagner-Meerwein टाइप rearrangement पढ़ने से पहले हमें क्या क्या चीज़ याद रखना है, ठीक है? यानी आपको सबसे पहले याद रखना है कार्बोकेटाइन बनता है, कार्बोकेटाइन रीअरेंज हो जाता है। Rearrangement डिपेंड करता है कि आपका कार्बोकेटाइन कैसे स्टेबलाइज होता है। कभी कभी आपका न्यूक्लियोफाइल फिलिक रिएक्शन भी हो जाते हैं न्यूक्लियोफाइल ऐसे वहाँ पे अटैक करते हैं तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। लेकिन मैक्सिमम केस में आपको एलिमिनेशन होता है, जिसकी वजह से लास्ट प्रोडक्ट आपको क्या मिलता है, अल्कीन मिलता है। ठीक है, अब देखिए, आपको ये ज़रूरी नहीं है कि कार्बोकेटाइन बनने के लिए कार्बोकेटाइन बनने के लिए आपको हमेशा अल्कोहल और एसिड कंडीशन हो, आप कोई लेविस एसिड यूज़ यूज़ कर सकते हैं और अगर एक गुड लिविंग ग्रुप होगा तो ये गुड लिविंग ग्रुप यहाँ से निकल जाएगा तो क्या बनेगा, यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जाएगा। ये पॉजिटिव चार्ज कैसे रीअरेंज हो रहा है, देखिए इस कार्बन पे दो हाइड्रोजन है तो ये हाइड्राइड शिफ्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, हाइड्राइड शिफ्ट, यहाँ पे एच नेगेटिव यहाँ से निकल जा रहा है और ये एच नेगेटिव यहाँ पे आ रहा है, तो H यहाँ पे आ गया और पॉजिटिव चार्ज कहाँ पहुँच गया, क्योंकि अलोंग विद the electron ये निकल गया है। ठीक है, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा, सेकेंडरी कार्बोकेटाइन बनते हैं। फिर फिर पॉसिबिलिटी ये है कि आपका जो ब्रोमीन निकल गया था सॉल्यूशन में, ये ब्रोमीन यहाँ पे फिर से अटैक है। ये एग्जाम्पल है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन किसका, rearrangement, rearrangement, ठीक है, rearrangement ऑफ किसका, कार्बोकेटाइन। तो इससे हमें प्रूफ हो जाता है कि यहाँ पे rearrangement ऑफ कार्बोकेटाइन हुआ है। अगर rearrangement नहीं होता तो आपको कोई यहाँ पे प्रोडक्ट दूसरा नहीं मिलता। देखिए आपको दो नंबर पे आपका क्या मिला है, ब्रोमीन आया, alkyl sorry bromide group second number पे आया। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज, यहाँ एक कंफ्यूजन यहाँ पे ये होता है कि भाई यहाँ पे कौन सा शिफ्ट हुआ है, यहाँ शिफ्ट कौन सी चीज हुआ है। देखिए यहाँ कंफ्यूजन जैसा हमें लग रहा है ना, जैसे हमें लग रहा है कि ब्रोमीन यहाँ से निकल के यहाँ चला गया, ऐसे ही लग रहा है ना। तो इस चीज को याद रखना भाई, यहाँ पे ब्रोमीन शिफ्ट नहीं हुआ है, बल्कि सबसे पहले कार्बोकेटाइन निकला है, कार्बोकेटाइन में से फिर हाइड्राइड शिफ्ट हुआ है along with it is electron, फिर से एक रीअरेंज कार्बोकेटाइन बना है, फिर इसके बाद आपको सेकंड पे ब्रोमीन आया है, ना कि ये ब्रोमीन शिफ्ट है, actually it is hydride shift. इन चीजों को आप देखेंगे। The leaving group does not have to be water, यही मैं यहाँ पे बोल रहा था कि जरूरी नहीं है कि हमेशा लीविंग ग्रुप वाटर हो, अल्कोहल ऐसे रिएक्टेंट यूज करेंगे, लेकिन कोई लेविस एसिड और एक गुड आपको लीविंग ग्रुप होगा तो आपको वहां पे क्या निकाल सकते हैं, कार्बोकेटाइन। जैसे डाइजोनियम वाला मैंने इससे पिनाकोल पिनाकोलोन rearrangement में एक कंडीशन में मैं बताया कि अगर हम नाइट्रस एसिड वहां पे और प्राइमरी अमाइंस होगा या प्राइमरी एरोमेटिक अमाइंस होगा तो डेफिनेटली वहां पे नाइट्रोजन मॉलिक्यूल वहां से लॉस हो जाएगा, आपको फिर से कार्बोकेटाइन की rearrangement होंगी। ठीक है, तो आ, हमेशा याद रखना कि ये जरूरी नहीं कि अल्कोहल में Meerwein Ponndorf sorry Wagner Meerwein reaction होगा, ये हमेशा वहां पे होता है जहां पे possibility of the carbocation rearrangement होता है। जैसे कि डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड में भी पॉसिबिलिटी है कि ये कार्बोकेटाइन जनरेट हो जाए। जैसे कि यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल कोई है, इस पे अटैक किया इसने, ठीक है? तो डेफिनेटली इस कार्बन पे भी पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, इस पे हाइड्रोजन। तो डिफरेंट तरीके हैं कार्बोकेटाइन निकाल, यहाँ पे जनरेट करने के। लेविस एसिड भी हो सकते हैं ताकि आपका लिविंग ग्रुप अच्छे से निकल जाए। तो ये सारी चीज़ें हम इसलिए बता रहे हैं ताकि आप बाद में जब कोई एग्ज़ाम्पल करें तो वहाँ पे फंस ना जाए। जैसे ये वाला एग्ज़ाम्पल, इस एग्ज़ाम्पल में देखिए यहाँ पे एक लिविंग ग्रुप है, गुड लिविंग ग्रुप क्लोराइड यहाँ से निकल गया, यहाँ पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। पॉजिटिव चार्ज निकलने के बाद यहाँ पे क्या हुआ होगा, हाई ये मिथाइल शिफ्ट हुआ है। मिथाइल शिफ्ट होने के बाद C H three C H three और यहाँ पे सी अब शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पे। तो यहाँ पे इसके साथ कितने हाइड्रोजन होंगे भाई, दो हाइड्रोजन तो ऑलरेडी होंगे, दो हाइड्रोजन यहाँ पे। अब पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे हुआ तो टर्शरी कार्बोकेटाइन बना। इसके बाद इन प्रेजेंस ऑफ बेस यहाँ से बीटा एलिमिनेशन, बीटा कौन सा होगा, बीटा तीन है इसमें, यहाँ से भी हो सकता है, यहाँ से भी बीटा है, यहाँ से भी बीटा है। लेकिन अगर यहाँ से बीटा हाइड्रोजन एलिमिनेट होता है तो मोर सब्स्टिट्यूटेड अल्कीन बन जाता है एज पर ज़ेटसेव रूल। तो इस हिसाब से ये वाला प्रोडक्ट आपको बनेगा। It is also an example of Wagner Meerwein reaction. तो ठीक है, एक्चुअली ये जो रिएक्शन सबसे पहले इस टाइप का रिएक्शन जो जब किया था तो ये नेचर में एक रिएक्शन होता था, आइसोबोर्नियोल से क्या बनते थे, कैम्फीन बनते थे, ये नेचर में होता है, ठीक है। तो एक्चुअली ये, ये एक टर्पीन कंपाउंड है जो प्लांट का प्रोडक्ट होता है, प्लांट्स प्रोडक्ट है। इसको पहले स्टडी किया था वैगनर ने, एक साइंटिस्ट ने, तो उन्होंने ये तरीका बोला था कि एक्चुअली नेचर में जो आइसोबोर्नियोल से कैम्फीन बनते हैं इसको हम ऐसे डिवाइस कर सकते हैं। बाद में मेरविन दूसरा साइंटिस्ट है, इस चीज़ को बहुत सारे और रिएक्शंस में इसको अप्लाई करके बहुत सारे और रिएक्शन हमें आ, हमने किए हैं, ठीक है। तो इन दोनों साइंटिस्ट के नाम पे एक्चुअली ये Wagner Meerwein rearrangement रखा है। तो देखिए इस रिएक्शन को आप अगर एग्जाम इस आइसोबोर्नियल टू कैम्फीन वाला रिएक्शन देखेंगे तो fundamentally it is one two alkyl shift होता है। इसको अच्छे से देखो तो वन टू शिफ्ट होता है। फिर इसके बाद अल्कोहल को जब हम एसिड के साथ ट्रीट करते हैं तो देखिए ये एक आइसोबोर्नियल है, टर्पीन कंपाउंड है, प्लांट का प्रोडक्ट है, ये इसका स्ट्रक्चर है। इसको अगर हम एसिड के साथ ट्रीट करते हैं, एसिड के साथ, तो ये इसके लोन पेयर पे यहाँ पे अटैक करेगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या बनेगा, आपको जो प्रोडक्ट ऐसे बनेगा, बीच में आपको ऐसा एक प्रोडक्ट मिलेगा। ये ब्रिज हेड है, ये है, और यहाँ पे ओ एच टू बनेंगे, है ना? तो O H two means good leaving group यहाँ से लीव करेंगे, निकल जाएगा। तो यहाँ पे कार्बोकेटाइन की जनरेशन होगी। देखिए, पहले ये जो नेचर में रिएक्शन होता था, इसको आप थोड़ा समझ लें। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। आप देखिए, ये वाला जो है वो एक दो कार्बन है, सेकेंडरी टाइप का कार्बोकेटाइन है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से ये वाला ये वाला बॉन्ड नहीं, ये वाला ये वाला जो बॉन्ड है यहाँ से माइग्रेट होके आते हैं। ये वाला बॉन्ड टूट जाते हैं, ये वाला ये वाला बॉन्ड निकल के यहाँ आ रहा है, यहाँ पे। तो ये और ये सीधे कनेक्ट हो गया, ये ये वाला बॉन्ड बन गया। अब देखो ये, ये यहाँ से ये बॉन्ड कनेक्ट हो गया, यहाँ पे बॉन्ड कहाँ टूटा, ये और ये बॉन्ड है ना। तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा, इस वाले कॉर्नर पे। तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ गया। देखिए टर्शरी एक कार्बोकेटाइन बन गया, यानी वन टू अल्काइल शिफ्ट की वजह से यहाँ पे एक टर्शरी कार्बोकेटाइन बन गया। अब टर्शरी कार्बोकेटाइन को यहाँ पे आप देखिए, हाँ यहाँ पे क्या हुआ है, हाइड्राइड शिफ्ट हुआ है, सॉरी लॉस ऑफ प्रोटॉन हुआ। लॉस ऑफ प्रोटॉन देखिए क्या क्या कहाँ से हुआ है, ये मिथाइल है, ये मिथाइल है, ये कार्बन है। तो इस इस वाले कार्बन पे कोई बीटा हाइड्रोजन नहीं, no beta hydrogen, no beta hydrogen. तो इसके बाद अब दूसरा पॉसिबिलिटी है, इस पॉजिटिव चार्ज के इस साइड में बीटा हाइड्रोजन को है क्या, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, चौथा बीटा हाइड्रोजन यस अवेलेबल है। चौथा तीसरा बीटा हाइड्रोजन कहाँ पे है, यहाँ पे है। अब देखिए प्रोडक्ट कौन सा बना, यहाँ से निकल गया, एच पॉजिटिव यहाँ से निकल गया और ये वाला प्रोडक्ट बन गया। तो याद रखना यहाँ पे अगर ये एच पॉजिटिव निकल जाता तो ब्रिज के यानी इस ब्रिज के इस पे यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाता। तो जब डबल बॉन्ड ब्रिज के आपको तीन रिंग है ऐसे ऐसे ऐसे, इस जंक्शन पे अगर डबल बॉन्ड बनते हैं तो हाईली अनस्टेबल है, हाईली अनस्टेबल। आप मॉडल बनाओ इस टाइप का, देखिए ये बिल्कुल सीधा होने की कोशिश करेगा फिर अनस्टेबल हो जाएगा। तो हमेशा इस तरह से ब्रिज के हेड पे इस तरह से नहीं बनता है डबल बॉन्ड। तो ये वाला बीटा हाइड्रोजन, बीटा ये वाला बीटा हाइड्रोजन ऐसे प्रोटॉन एलिमिनेट नहीं होगा, प्रोडक्ट यहाँ से बनेगा। उस समय ये वाला प्रोडक्ट बनता है जिसको ऐसे भी हम ड्रॉ कर सकते हैं। ये कैम्फीन का है, ये नेचर में ऐसे होता है। समझ आ रहा है क्या आप लोगों को मेरी आवाज आ रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
बस सिंपली इतना याद रखो कि यहाँ पे एक्चुअली क्या हो रहा है, rearrangement हो रहा है, लेकिन आपको बस rearrangement करते समय कौन सा मुझे प्रोटॉन शिफ्ट करना सॉरी कौन सा मुझे हाइड्रेट शिफ्ट करना है, कौन सा मिथाइल शिफ्ट करना है। अगर अल्कीन बन रहा है तो जेडसे रूल के हिसाब से बन रहा है, लेकिन इस टाइप का अगर वहाँ पे रिंग आ जाए जिसमें आपको एक कॉर्नर पे तीन ही बॉन्ड बन रहा है और एक डबल बॉन्ड बनने के चांसेस होता है। अगर जैसे मैंने यहाँ से हाइड्रोजन निकाल देता तो यहाँ पे बनता है इस रिंग के इस, यहाँ पर भी ये कॉर्नर है, इसका ये कॉर्नर है है ना? इस टाइप का रिंग में हाईली अनस्टेबल होता है तो इस टाइप का आपको बनाना नहीं है। Less hindered less steric hinder वाले साइड में डबल बॉन्ड बनाना है तो ये वाला बनेगा। ठीक है? तो अब कुछ एग्जाम्पल और देखेंगे, ये देखिए। कैम्फिनिलोल है ये वाला, फिर से एक ऑर्गेनिक कंपाउंड आप देखिए। अगर मैं इसको प्रोटॉन के साथ ट्रीट करता हूँ तो प्रोटॉन कहाँ अटैक करेगा? यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ अटैक करेगा तो OH2 यहाँ से वाटर निकल जाएगा। वाटर निकलने के बाद इस साइक्लिक कंपाउंड में बाईसाइक्लिक कंपाउंड है है ना? ये है तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। देखिए यहाँ पॉजिटिव चार्ज, लेकिन इसके ऊपर रिंग इस वाले ब्रिज हेड साइड इस वाले ब्रिज, इसका ब्रिज इस साइड है ना, इस इस ब्रिज को देखिए, यहाँ पे यहाँ पे मिथाइल है और इसके नीचे एक मिथाइल है, ठीक है, दो मिथाइल है। अब देखिए यहाँ पर भी पॉसिबिलिटी है आपका मिथाइल शिफ्ट होने की, क्योंकि अगर ये मिथाइल यहाँ पे शिफ्ट हो, ये मिथाइल यहाँ पे शिफ्ट हो, दोनों पॉसिबिलिटी। लेकिन यहाँ पे याद रखना ऊपर वाला मिथाइल शिफ्ट नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये यहाँ से आने से यहाँ पे स्टीरिक हिंड्रेंस हो जाता है, तो नीचे वाला मिथाइल शिफ्ट हो जाएगा, तो बनेगा क्या भाई? ये ऐसे चला जाएगा, ये ऐसे जाएगा, यहाँ से यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ पे आ गया मिथाइल, नीचे साइड में दिखाएँगे, हाँ एक्सो, एक्सो वाले साइड में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका अपना ये मिथाइल है और यहाँ पे आपका पॉजिटिव चार्ज बन गया। अब ये पॉजिटिव चार्ज क्या है, यहाँ पे टर्शरी कार्बोकेटाइन है, ये टर्शरी कार्बोकेटाइन यहाँ पे बन गया, तो ये थोड़ा सा स्टेबल है। देखिए ये, ये वाला जो पार्ट है यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, ये यहाँ से आ रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या है, एक आ, क्या बन जाते हैं, एक टर्शरी कार्बोकेटाइन। जबकि ये यहाँ से देखिए ये, ये वाला पार्ट हो गया, ये सेकेंडरी टाइप ऑफ कार्बोकेटाइन है जो कि अनस्टेबल है। अब इसमें देखिए हाइड्रोजन है, ठीक है, तो यहाँ से H positive ऐसे निकल जाएगा, तो इसके बाद प्रोडक्ट आपको यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डबल बॉन्ड, यहाँ यहाँ एक कंफ्यूजन हो सकता है कि आप लोग पहले बोल रहे थे यहाँ डबल बॉन्ड नहीं बनेगा, तो मैं इसकी बात कर रहा था, यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं करेंगे। जो दो रिंग का है ना बाईसाइकिल है ना, दो साइकिल यहाँ जंक्शन हो रहा है, ये इस पे डबल बॉन्ड नहीं बनेगा। मैंने ये कहा था, जैसे कि मैंने नीचे आपको यहाँ पे रखा है, इसको आप देखिए, ये वाला आपको रिएक्शन नहीं बनेगा, इसमें ज़्यादा कंफ्यूज आपको नहीं होना है।
ये वाला, अगर मैं ये वाला प्रोटॉन निकाल के, ये वाला प्रोटॉन निकाल के यहाँ पे डबल बॉन्ड कर देता तो ये ब्रिज पे ही आ रहा है ना, देखिए इस ब्रिज पे डबल बॉन्ड आ रहा है, तो ये अपने आप को स्ट्रेट 120 डिग्री पे करने की कोशिश करता है, फिर यहाँ पे हिंड्रेंस, यहाँ पे स्टीरिक, तो ये अनस्टेबल हो जाता है, इसलिए ये वाला रिएक्शन ऐसा नहीं होता है। तो ये वाला बीटा हाइड्रोजन यहाँ से आप निकालोगे और यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेंगे, ठीक है। तो इस टाइप के कुछ चीज़ों को आपको एग्जाम में याद रखना है। आपको एग्जाम नेट वाले क्वेश्चंस में ऐसे आप पूछे जाते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट वहाँ पे बन सकते हैं। एक ये हुआ होगा नीचे वाला जो ये है और दूसरा ये है, दोनों पॉसिबल लगते हैं हमें, लेकिन आपको सबसे ज़्यादा स्टेबल और सबसे फिजिबल जो है सेंटीन है, ये वाला प्रोडक्ट इसमें बन जाते हैं, ठीक है। इसके बाद migration, however migration of methyl group both stabilize the cation, it becomes tertiary instead of secondary, ये चीज़ हमने देखा। इसके बाद एलिमिनेशन जो होता है वो स्टेबल अल्कीन बनाने के लिए होता है, ये वाला, ठीक है। यहाँ पे आ गया, इस मैकेनिज्म को थोड़ा सा फिर से हमने रिपीट कर दिया, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे आ गया, यहाँ शिफ्ट हो गया, ये वाला अल्कीन यहाँ पे बनेगा, ठीक है। तो इसमें मुझे कुछ और रिएक्शंस आपको दिखाने हैं ताकि आप प्रैक्टिस करें इस पे बेंजिल से जाने से पहले। यहाँ पे मैं लिखा दूंगा कुछ और रिएक्शंस हैं, जैसे कि अब आपको इस पे प्रैक्टिस करना है, जैसे कि सी एच थ्री है, सी है, सी एच थ्री है, ये है C H three, C H two है और बी आर है, ठीक है। तो यहाँ एक्वस अल्कली रखा है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा है, यानी एक्वस अल्कली रखा है, स्ट्रॉन्ग बेस रखा है, एक्वस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो इस टाइप में क्या हो जाएगा भाई, आपका ब्रोमीन के बी आर बन के निकल जाएगा यहाँ से ऐसे के बी आर की फॉर्म में। तो बनेगा क्या, एक को मैं करूँगा बाद में आप इसको प्रैक्टिस कर लेना, बस प्रैक्टिस कर ले, मैंने बहुत सारा क्वेश्चन रखा है यहाँ पे, C H three C H two, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, हाँ यहाँ पे आपको दो चीज़ें याद रखना है। यहाँ पे सी एच टू पॉजिटिव बन गया, जो ये वाला मैंने एक बार किया था आपको, इससे मतलब एक दो मिनट पहले हमने किया इस टाइप का नियो पेंटाइल वाला। अब लेकिन यहाँ पे हमने हाइड्रोक्साइड को रखा है, ठीक है। यहाँ पे अभी जो कार्बोकेटाइन बन रहा है वो प्राइमरी कार्बोकेटाइन, हाईली अनस्टेबल। अगर आपका ओ एच इस पे अटैक करता है, इसी प्राइमरी पे, बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ बताऊंगा ताकि आपको पॉसिबिलिटी सब लगे। अगर ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, तो डायरेक्टली इस पे अटैक कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टली अगर इस पे अटैक करते हैं तो आपको एक प्राइमरी अल्कोहल भी मिल जाएंगे, प्राइमरी अल्कोहल।
C H two O H ठीक है? और अगर ये रीअरेंज होता, अगर rearrangement होता है rearrangement में वन टू मिथाइल शिफ्ट होता है तो क्या बनेगा भाई? ये देखिए, ये मिथाइल यहाँ से यहाँ क्या हो जाएगा? शिफ्ट हो जाएगा। तो क्या बनेगा? C H three C H three positive charge और यहाँ पे आपका C H two C H three और अगर न्यूक्लियोफाइल ने इस पे अटैक किया ओ एच पे तो क्या बनेगा? क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस है ना स्ट्रॉन्ग बेस है तो ये यहाँ पे अटैक करेगा ओ OH बनेगा। ये वाला आपको रीअरेंज रीअरेंज आपको अल्कोहल मिलेगा, ये वाला। और ये वाला ज़्यादा क्यों बनेगा? रीअरेंज क्यों बना? ये क्यों मेजर में बना? Because it forms tertiary carbocation on one two shift which is more stable आपका इंटरमीडिएट ये ज़्यादा बनेगा। ठीक है? अगर इसकी जगह पे आप वीक बेस कोई लेता बेस आपका इथॉक्साइड टाइप का, है ना? C two H five O N S sodium ethoxide type का वीक बेस लेता तो यहाँ पे ये इतना स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, ये इस पॉजिटिव चार्ज पे अटैक नहीं करते हैं तो उस समय आपको प्रोडक्ट आपको फिर से करना देखिए, उस समय आपको यहाँ पे एलिमिनेशन होगा। यहाँ पे क्या बनेगा? C H three C H three यहाँ पॉजिटिव चार्ज हो गया वन टू शिफ्ट की वजह से, और यहाँ पे C H two C H three बस। अब आपको बीटा यहाँ पे आ, बीटा हाइड्रोजन की एलिमिनेशन करना है। बीटा कितना हाइड्रोजन है इसमें? इसको मैं अगर ऐसे दिखाऊँ दिखाऊँ एच यहाँ पे एक है और यहाँ पर भी एच है। अब देखिए अगर मैं हाइड्रोजन यहाँ से निकाल देता हूँ तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा लेस सबस्टिट्यूटेड लेकिन हमें बनाना है मोर सबस्टिट्यूटेड मोर स्टेबल तो हमें ये वाला बीटा हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाएगा in the form of H positive minus H positive ये बॉन्ड ऐसे बनेगा फिर ये सी एच थ्री हो जाएगा आपका और यहाँ पे दूसरा सी एच थ्री है और यहाँ पे डबल बॉन्ड बना और एक हाइड्रोजन है। इस तरह से आपको एक एलिमिनेशन प्रोडक्ट मिलता है। एलिमिनेशन प्रोडक्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है। मोर सबस्टिट्यूटेड आपको अल्कीन मिल जाएगा। ठीक है? तो अगर आपको एक और एग्जांपल यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, ये वाला सी एच थ्री है। हम्म, ये है C H three C H three C H three और एच है।
फिर से आपका एक्वस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अगर आप रखा है स्ट्रॉन्ग बेस या सोडियम एथॉक्साइड जो भी रखा है, आप इसको बाद में देख लीजिएगा। लेकिन हमें मेन यहाँ पे दो चीज़ें आपको बताना है। अब यहाँ पे है C H three C H three C H three और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे मुझे लिविंग ग्रुप रखना था, वो मैंने बी आर लिविंग ग्रुप है ये। अब आपका लिविंग ग्रुप यहाँ पे है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या बनेगा, फिर से आप इसको यहाँ से निकाल लीजिएगा C H three C C H three C C H three यहाँ पे कौन सी चार्ज आएगा? पॉजिटिव। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन टू शिफ्ट होगा, ठीक है? तो आप आप कर सकते हैं ना इस टाइप के क्वेश्चन। आप, आप मुझे लगता है इतना बार बार करने की जरूरत नहीं पड़ेंगे। यहाँ पे हाइड्रोजन में हम भूल गए हैं शायद, ठीक है? हाइड्रोजन है, ये अगर यहाँ से शिफ्ट होके चला गया, पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा और सॉरी यहाँ मुझे कुछ और बताना था आपको, कुछ और बता गया मैं। असली नॉलेज तो यहाँ माइग्रेटरी एप्टीट्यूड वाला सिखाना था मुझे, मैं भूल गया इसको बोलना। देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन और मिथाइल है, कौन सा शिफ्ट करेगा? माइग्रेटरी एप्टीट्यूड हमने डिस्कस किया है। तो एक तो चांस है कि मिथाइल शिफ्ट करे, दूसरा आपका hydrogen in the form of hydride shift करे, कौन सा यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा?
हाइड्रोजन.
हाइड्राइड की फॉर्म में। हाइड्राइड मीन्स ये along with it is H negative form में।
H negative.
तो ये चीज आपको बस ये बोलने के लिए इस एग्जांपल को मैंने यहाँ पे रखा था। तो सी एच थ्री यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहाँ पे आपका फिर सी एच थ्री और यहाँ पे फिर हाइड्रोजन चला जाएगा। बस ये चीज। इसके बाद क्या करना है भाई, इसके बाद या तो ओ एच यहाँ पे अटैक करेगा, वरना क्या हो जाएगा, यहाँ से बीटा एलिमिनेशन हो जाएगा, हाइड्राइड सॉरी एच पॉजिटिव यहाँ पे निकल जाएगा ऐसे। एच पॉजिटिव मीन्स आपको एक एलिमिनेशन प्रोडक्ट मिलेगा। हम्म, इस हाइड्रोजन को हम भूल गए हैं, यहाँ पे सी एच थ्री एच, तो ये वाला आपको प्रोडक्ट मिल सकता है, ठीक है। ये चीज आप कर सकते हैं। सेकंड ये वाला कर सकते हैं क्या, एक और हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हम्म, चलो इसको दूसरे पेज पे ही करते हैं। हम्म, मैंने आपको बस पता करना है कि मुझे कौन सा आपको कार्बोकेटाइन बनाना है। बस कार्बोकेटाइन बना को आपको बनाना आ गया तो इसका मतलब आपने सही प्रोडक्ट आपको निकालना है, ठीक है। तो ये बताइए, इसमें सी एच थ्री है और ये है सी और यहाँ पे सी एच थ्री है, और इसके बाद यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे क्या रखा है हमने? फिनाइल रखा है और यहाँ पे ब्रोमीन रखा है। इस चीज़ को आप देखिए, यहाँ ब्रोमीन रखिए और इसमें आपने बेस रखा है, कोई वीक बेस रखा है, सोडियम इथॉक्साइड रखा है, sodium E T O N A ऐसे लिखना होता है actually, E T O N A, sodium ethoxide है ना, कोई वीक बेस। बताइए इसमें यहाँ पे ब्रोमीन गुड लिविंग ग्रुप है, निकल जाएगा। अब सी एच थ्री है, सी एच थ्री है और पी एच है, फिनाइल रिंग, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया है ना, यहाँ पे आपका पॉजिटिव चार्ज आ गया। इन पे हाइड्रोजन आप कंसिडर करना, ठीक है। तो अब बताइए यहाँ पे rearrangement होगा कि नहीं होगा? यहाँ पे रीअरेंज प्रोडक्ट बनेगा कि नहीं बनेगा, ये चीज आपको पूछना है मुझे, बताइए। वन टू शिफ्ट होगा कि नहीं होगा?
स्टेबल कार्बोकेटाइन।
हाँ,
फिनाइल वजह के stable carbocation.
Yes, it, it this carbocation is directly linked to phenyl. This carbocation, this positive charge is in conjugation with the phenyl ring.
Phenyl.
तो it is highly stabilized. अगर मैं यहाँ से आपको मिथाइल शिफ्ट कर देता हूँ तो क्या बनेगा भाई? वन टू शिफ्ट अगर होता है तो यहाँ पे ये वाला बनेगा, यहाँ पे ये वाला कार्बोकेटाइन, ये हाइड्रोजन मैं भूल जाता हूँ, ये एच सी और फिनाइल एच और सी एच थ्री, ये बनेगा कि नहीं? कार्बोकेटाइन ये वाला लेस स्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है। तो उस समय आपको आ, हमेशा वन टू शिफ्ट के पीछे ही नहीं रह जाना, आप देख लेना भाई मुझे कोई स्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर ऐसा होता है स्टेबल कार्बोकेटाइन आपको फर्स्ट स्टेप में होता है तो उस समय आपको वन टू शिफ्ट नहीं करना है। आ, इसके बाद आपको सीधे ये वाला आपको प्रोडक्ट बन जाएगा। यहाँ से बीटा हाइड्राइड की सॉरी बीटा हाइड्रोजन की एलिमिनेशन होगी, यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाएगा, डबल बॉन्ड यहाँ बनेगा, फिनाइल यहाँ आएगा, एच। कर सकते हैं क्या इसको इस टाइप के क्वेश्चन को? ठीक है ना, हर स्टेप में जाने की जरूरत नहीं है ना।
Yes sir.
और एक करते हैं जस्ट फॉर प्रैक्टिस ताकि और क्लियर हो जाए। जैसे ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन अगर हम कर रहे हैं, ये वाला क्वेश्चन अभी यहाँ पे क्या किया इन्होंने, एच बी आर के साथ इसको ट्रीट किया।
अनसिमेट्रिकल रिएजेंट का एडिशन हो रहा है अल्कीन पे, यानी मार्कोनिकॉफ रूल के हिसाब से आपको करना पड़ेगा, है ना? लेकिन मैंने बार बार कहा है मार्कोनिकॉफ रूल कोई रूल नहीं है ऐसा कुछ, लेकिन आपको फोकस करना है मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन पे। तो H positive सबसे पहले कहाँ अटैक करेगा भाई? इस तरह से अटैक करेगा ताकि मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन बन जाए। तो कार्बन नंबर वन पे ही करेगा। तो यहाँ पे क्या बनेगा? ये आपका एस से ये बनेगा सी एच थ्री और यहाँ पे क्या बनेगा? पॉजिटिव चार्ज। तो आपका एक सेकेंडरी कार्बोकेटाइन है मोर स्टेबल। तो इस तरह से भी आपको मैंने कहा था कार्बोकेटाइन हमेशा अल्कोहल को नहीं देखना कि अल्कोहल में ही इस टाइप का rearrangement, तो यहाँ पर भी आपका rearrangement रिएक्शन हो सकता है। वन टू शिफ्ट होगा क्या इसमें? पॉसिबल है क्या? वन टू शिफ्ट से कुछ पैदा होगा क्या? हम्म मैं अगर वन टू शिफ्ट करता हूँ यहाँ से मिथाइल ग्रुप को यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ तो क्या बनेगा भाई? यहाँ से एस से एस से सी एच थ्री है, सी एच थ्री यहाँ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ आएगा,
यस
यहाँ
सेकेंडरी
सेकेंडरी सेम हो गया।
सेम हो गया ना। तो उस चीज उस उस समय आपको एक rearrangement का कोई फायदा नहीं होता है।
सेम। यस।
तो आपको बस यहाँ पे कार्बोकेटाइन ऑलरेडी आपको पहले ही सेकेंडरी कार्बोकेटाइन जो है वो बन गया है, स्टेबल कार्बोकेटाइन।
नहीं होता।
लेकिन अब यहाँ पे जो अल्कीन बनेगा वो सेम बनेगा दोनों चीजों में, यहाँ पर ऐसे बनेगा, ठीक है। तो इन चीजों को आप मतलब आप फिर कंफ्यूज हो जाएँगे कि यार मेरा तो rearrangement ही पॉसिबल नहीं हो रहा, तो उस समय आपको डरना नहीं, आप दोनों पहलू देखेंगे same product will be formed. तो आपको मतलब एग्जाम में इधर उधर करके कुछ भी पूछ सकते हैं। ये वाला एक पॉसिबिलिटी है, देखिए ये वाला एक साइक्लोपेंटेन एक इसके साथ अटैच है, यहाँ पे, यहाँ पे इस टाइप का इन्होंने बनाया है, यहाँ देखिए, और बोला है इसको ट्रीट किया गया है भाई एच बी आर के साथ ट्रीट करना है, एच बी आर के साथ। तो बताइए भाई कहाँ एच अटैच होगा, इस पे कि इस पे? अगर इसको वन मानो इसको टू मानो तो
टू पे।
हाँ
टू पे।
टू पे हाइड्रोजन ऐड होगा,
Sir secondary carbocation.
Secondary.
तो मतलब ये है ना कि आपका एच यहाँ पे ऐड होगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा, है ना, यही बोलना चाहते हैं ना।
Yes sir.
Yes sir.
आप देखिए यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है, यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है, कौन सा, रिंग एक्सपेंशन का, है ना।
Yes sir sir.
अगर मैं इसको नंबरिंग करूँ ताकि हमें याद रहे, चलो इसको नंबर करके रखते हैं, one two three four five six seven करके, ये एक्चुअल नंबर जस्ट आपको आइडिया दे रहा हूँ। तो रिंग एक्सपेंशन होगा, एक या तो पाँच वाला, पाँच और छः वाला बॉन्ड बन टूटेगा या एक वाला दो, सेम है ना, ये यहाँ से ऐसे अटैक करेगा। तो डेफिनेटली आपको, चलो मैं ऐसे ही बना देता हूँ आपके लिए, ये ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है ऐसे है है ना? ये बॉन्ड टूट गई, ये वाला बॉन्ड टूट गई। टूट के किसके साथ बॉन्ड बनाया हुआ है इसने? इस वाले कार्बन के साथ, है ना? जिसके साथ जिसके साथ क्या अटैच ये ये सात सातवां जिसके साथ अटैच है, ये, ठीक है? तो दो और एक के बीच में जो बॉन्ड था, ये और ये वाला बॉन्ड टूट गया, ठीक है? और आपका एक और छह के बीच में बॉन्ड था ये वाला, ठीक है? तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ क्रिएट होगा? यहाँ पे, ठीक है? या आप सीधे एक साइक्लोहेक्सेन ऐसे बना सकते हैं, छह वाला रिंग बन रहा है, फिर इसके बाद आपको प्रॉब्लम होता है तो नंबरिंग करो, one two three four five six, तो फाइव और सिक्स तो ठीक है, इंटेक है, कुछ नहीं हुआ। सिक्स पे जो है सेवन अटैच है, तो यहाँ पे एक आपको मिथाइल रिंग मिथाइल अटैच करना है और वन पे आपका पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। फिर बाद में अगर यहाँ पे बीटा एलिमिनेशन होता है तो ये यहाँ पे आपको क्या प्रोडक्ट बनेगा भाई, मिथाइल यहाँ पे है, डबल बॉन्ड कहाँ बनेगा, एच पॉजिटिव लॉस होने के बाद यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड बनेगा। इन चीज़ों को आप प्रैक्टिस कर लेना है, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक ये नहीं आएगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएँगे तो आप कर सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं होगा।
Yes sir.
Okay, फिर आ, हम मेन टॉपिक पे जाते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल थे। अब है हमारा बेंजिल Benzilic acid rearrangement. जिस तरह से पिनाकोल पिनाकुलून था ना, उसमें क्या था आपका रिएक्टेंट था पिनाकोल और बाद में क्या बनते थे पिनाकुलून, तो इसलिए रिएक्शन का नाम पड़ा था पिनाकोल पिनाकुलून।
टाइप।
इसी तरह से यहाँ पे आपका रिएक्टेंट बेंजिल है और प्रोडक्ट बन रहा है Benzilic acid, इसलिए इस अरेंजमेंट को बेंजिल बेंजिल Benzilic acid rearrangement कहते हैं, ठीक है। देखिए बेंजिल क्या है ना, वन टू डाईफिनाइल ईथेन है, वन टू डाई ओन। जब इसको हम बेस के साथ ट्रीट करते हैं, बाद में थोड़ा सा एसिड एसिड मेकअप करते हैं, तो आपको two hydroxy two two diphenyl acetic acid वहां पे बन जाते हैं, जिसको हम बेंजाइलिक बोलते हैं। ये वाला देखिए, ये यही हुआ ना, वन और टू पे क्या है, फिनाइल है, वन टू डाईफिनाइल ईथेन है, वन और टू पे और डाई ओन है, यानी डाई कीटोन है, तो डाई ओन हो गया। इसको सबसे पहले हमें बेस के साथ ट्रीट करना है, फिर इसके बाद एसिड के साथ थोड़ा सा मेकअप करना है, तो क्या बन जाए बनेगा आपका, देखिए आपका वन टू है, तो यहाँ पे टू पे क्या है, दो फिनाइल आ गया है ना, टू पे दो फिनाइल आ गए, टू टू डाई फिनाइल हो गया, टू टू डाई फिनाइल, और टू पे हाइड्रोक्सी भी है, two hydroxy two two diphenyl, फिर क्या है आपका ये एसिटिक एसिड है, दो है, दो कार्बन है, तो दो एसिटिक एसिड हो गया, जिसको हम बेंजाइलिक बोलते हैं, ठीक है। तो ये इसका तो मेन रिएक्शन हो गया, और बहुत सारे रिएक्शन इस टाइप का होता है। पहले हम इसका मैकेनिज्म समझने की कोशिश करते हैं, हुआ क्या है इस पे। देखिए सबसे पहले आपका बेस जो होता है, जो हमने बेस किया हाइड्रोक्साइड, वो क्या है? Act as nucleophile, nucleus loving, इसमें नेगेटिव चार्ज है। ये क्या ढूंढेगा? मोस्ट इलेक्ट्रोफिलिक कार्बोनिल कंपाउंड ढूंढेंगे। जब दोनों को हम इन दोनों को एक ही रिएक्शन मिक्सचर में हम डाल देंगे तो आपके पास यहाँ पे दो कार्बोनिल ग्रुप है, एक ये कार्बोनिल ग्रुप है, एक दो दूसरा ये कार्बोनिल ग्रुप है। आपको फोकस करना है, देखो जो भी आपको नेट वेट में क्वेश्चन आएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, आपको इस चीज पे फोकस करना है, इस पे कि मेरा जो कार्बोनिल कंपाउंड है वो उसका नेचर क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक। इलेक्ट्रोफिलिक क्यों होता है? क्योंकि ऑक्सीजन is more electronegative और ये ऐसे चला जाता है तो कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट साइट क्रिएट हो जाते हैं, यानी it become electrophilic in nature. Electrophilic electrophilic character इसका इंक्रीज हो जाता है। तो जब इसका इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है तो कोई भी न्यूक्लियोफाइल इस पे क्या कर सकते हैं, अटैक कर सकते हैं। इस चीज को आप याद रखना। अब बताइए भाई, इसमें कौन से कार्बन पे अटैक करना चाहिए था? तो अगर हम इसको देखेंगे, दोनों कार्बोनिल ग्रुप के पास फिनाइल फिनाइल है, सेम है, नथिंग टू वरी, है ना, कुछ भी हमें वरी करने की जरूरत नहीं है कि इस पे करूं कि उस पे अटैक करूं। तो न्यूक्लियोफाइल इन दोनों में से किसी पे भी करे। चलो हमने यहाँ अटैक करवाया तो यहाँ पे ओ नेगेटिव यहाँ से यहाँ जाएंगे तो ओ नेगेटिव इसका हो जाएगा, ओ एच यहाँ से अटैच हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे फिर फिनाइल की माइग्रेशन होते हैं, फिनाइल ग्रुप यहाँ से यहाँ क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं, ठीक है। जब ये माइग्रेट यहाँ से यहाँ होगा तो ये यहाँ से ऐसे चला जाएगा, तो यहाँ पे आपका लास्ट में क्या बनेगा, यहाँ पे फिनाइल पे O H, O H, O H, फिर इसके बाद यहाँ पे बेस के प्रेजेंस में आपका ये एसिड है ना, ये वाला एसिड है आपका, देखा जाए तो ये एसिड है, एसिड और बेस के रिएक्शन में ऐसे निकल जाएगा वाटर, तो ओ पे नेगेटिव चार्ज आता है। तो एसिड होगा तो बे वहां पे रिएक्शन होगा तो वहां पे आपको ये चीज बनना ही बनना है। देखिए ठीक है, अगर मैं यहाँ से आपको थोड़ा सा शॉर्टकट सा लग गया ना, मैं दोबारा करूँ तो C double bond O phenyl ring, C double bond O, ये यहाँ पे आपका हाइड्रोक्साइड ने अटैक किया यहाँ पे, यहाँ पे इस कार्बन पे, तो फिर ये यहाँ चला गया। एक्चुअल में क्या आता है देखिए, फिनाइल है, कार्बन है, डबल बॉन्ड ओ है, ये फिर ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। फिर इसके साथ क्या जुड़ गया, हाइड्रोक्साइड ग्रुप जुड़ गया। अब यहाँ पे आपका फिनाइल रिंग है, ठीक है। अब ये यहाँ पे रीअरेंज हो जाते हैं, फिनाइल यहाँ से वन टू शिफ्ट होता है, फिनाइल वन टू शिफ्ट हो जाता है, तो ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा। तो फिनाइल रिंग यहाँ पे है, कार्बन है, इस पे ऑक्सीजन है, इस पे नेगेटिव चार्ज आएगा, double bond, sorry double bond तो नहीं आएगा, सिंगल बॉन्ड फिनाइल रिंग को तो हम लिखना ही भूल गए। ओपन नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे फिनाइल आ गया इस पे सी, और ये वापस पुश पुल मैकेनिज्म, यानी इसको पुल कर रहा है ऐसे, सॉरी पुश कर रहा है इस ये नेगेटिव चार्ज, फिर ये डबल बॉन्ड यहाँ पे इसको पुल कर रहे हैं, तो ये एक्चुअल सॉरी इसको ये वाला कार्बन इस वाले बॉन्ड को पुल कर रहा है, ये नेगेटिव चार्ज इसको पुश कर रहा है, पुल पुश मैकेनिज्म यहाँ पर भी हो रहा है। डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, यहाँ पे ओ OH, ये वाला एंड कौन सा है भाई, कार्बोक्सिलिक एसिड है कि नहीं?
Yes sir.
ये carboxylic acid, carboxylic acid, acid की क्या प्रॉपर्टी है? Tendency to lose H positive.
Proton H positive.
H positive.
H positive easily loss करेगा। अगर ये एच पॉजिटिव लॉस करता है तो कहाँ जाएगा? कहीं और जाने की जरूरत नहीं, इसके पास में ही ओ नेगेटिव है, है ना।
Yes.
तो यहाँ within the molecule acid base reaction होता है। सी यार मैं क्या, C double bond O, O पे कार्बोक्सिलेट एनायन बनेंगे ये, क्योंकि ये अपने कंजुगेट बेस की फॉर्म में रहते हैं। फिनाइल एच पॉजिटिव लॉस करते हैं ये एक्चुअली इसको आ, क्या चाहिए, एच कोई पॉजिटिव चार्ज चाहिए तो एकदम से ले लेगा, फिनाइल ये है, तो आपको ये कार्बोक्सिलेट। तो एंड में हमें क्या बोला था, आपको थोड़ा सा एसिडिफिकेशन करना, एसिड मेकअप करना, एच पॉजिटिव थोड़ा डालते हैं तो आपको प्रोडक्ट क्या बनेगा, फिनाइल ओ एच फिनाइल और C double bond O, O पे क्या आएगा, एच आएगा। तो ये वाला आपको कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बेंजिलिक, है ना। Two hydroxy two two diphenyl acetic acid को हम क्या बोलते हैं, बेंजिलिक। इस तरह से अरेंजमेंट होता है। समझ आ रहा है क्या हो रहा है?
Yes, sir.
बस आपको मेन कुछ हम क्वेश्चंस करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ पे ये वाला रिएक्शन देखिए, अगर हम आ, कोई ब्यूटा ऑक्साइड हाइड्रोक्साइड नहीं लेंगे, हाइड्रोक्साइड यहाँ नहीं लेंगे, तो क्या एसिड बनेगा? उस समय आपको एसिड नहीं बनेगा, क्योंकि आपका न्यूक्लियोफाइल क्या है, हाइड्रोक्साइड नहीं है, कोई ओ आर ग्रुप है, ओ आर, यानी इस एंड पे, इस एंड पे क्या ऐड हो रहा है, ओ आर ऐड हो रहा है। तो C double bond O R क्या होता है,
Ester.
Ester. तो उस समय आपको एस्टर यहाँ पे बन जाता है। इसको खुद ट्राई कर लेना, ठीक है। ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा,
Yes, sir.
Yes sir.
फिर ये माइग्रेट होके यहाँ चला जाएगा, और यहाँ पे आपका O B U tertiary butoxide यहाँ पे आ गया। तो उस समय यानी अगर आपने बेस लिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड वाला बेस लिया, तो कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। लेकिन आपने अगर कोई अल्का ऑक्साइड टाइप का बेस लिया तो आपको क्या बनेगा, एस्टर बनेगा, ठीक है।
Two.
इस चीज को कर सकते हैं।
चलो कुछ एग्जांपल पहले करेंगे, फिर इसके बाद थोड़ा सा आ, आपको और थोड़ा सा क्लियर हो जाएँगे। देखिए ये वाला आप, अब आप, मैं आपको थोड़ा सा अपना तेज दिमाग चलाना है, यहाँ पे कहाँ पे क्या अटैक करना है वो आपको यहाँ पे आना चाहिए। C H three C double bond O C double bond O और एच है यहाँ पे, ठीक है। और बोला गया है भाई आपको इसको हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करना है फ़र्स्ट फ़ेज़ में, सेकेंडली इसको किसके साथ ट्रीट करना है, एसिड के साथ, यानी थोड़ा सा एसिड मांगना। अब देखिए, अब मैकेनिज्म कीजिए भाई, क्या मैकेनिज्म के बाद आपको प्रोडक्ट लिखना है, तो बताइए क्या कैसे इसका मैकेनिज्म लिखेंगे। सी एच थ्री है, सी है, डबल बॉन्ड ओ है, सी है, चलो मैं इसको ऐसे ही लिखता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा ये। अब देखिए हाइड्रोक्साइड है आपको न्यूक्लियोफाइल ये है। अब बताओ भाई, दो कार्बोनिल ग्रुप है, whether both the carbonyl group are same और not
different है सर।
डिफरेंट है
डिफरेंट है, तो इसका मतलब uh, आपको ये वाला कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बन है, ये कार्बोनिल कार्बन है।
अल्डिहाइड और
अब हमें डिसाइड करना है which carbon is more electrophilic in nature, which carbon is more electrophilic. हाँ बताइए।
C double bond O H C double bond H
C double bond O H वाला sir.
चलो इसको मैं ए मानता हूँ, इसको बी मानता हूँ।
वाला।
चलो ए की B,
B
B sir.
B ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक है, गुड, क्योंकि this C H three is electron donating group,
electron donating group.
Electron donating.
इस इसका क्या है, प्लस आई इफ़ेक्ट दिखाता है। तो चलो यहाँ से तो जा रहा था, इसको ये electron donating group because of plus I effect of methyl group, the electrophilicity the electrophilicity of this carbon will decrease.
Yes sir.
Here only hydrogen is there, so electrophilic character of uh, carbon B is more as compared to carbon A. तो आपको जब ये डिसाइड करना आ गया तो फिर तो और आसान है, यहाँ से यहाँ पे अटैक करेगा, ठीक है। तो क्या बनेगा भाई, सी एच थ्री, यहाँ पे क्या आएगा फिर, इसको कुछ होने वाला नहीं, C double bond O C O पे अब आएगा ये ऐसे निकल के, ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, और यहाँ पे एच है, ऊपर से क्या आ गया भाई,
Negative O H.
O H आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होता है, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे रिटर्न, हाइड्राइड शिफ्ट होगा कि नहीं होगा, ये यहाँ से Hydride एक मिनट में एक कुछ कलर मिक्सअप करना पड़ेगा।
होगा sir.
ये यहाँ से यहाँ अटैक करेगा ये हाइड्राइड, ये यहाँ से यहाँ चला जाएगा rearrangement में, ठीक है। तो क्यों यहाँ क्या बनेगा भाई, सी एच थ्री ओ पे कौन सी चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएँगे।
Negative sir.
यहाँ पे क्या आएगा, एच आ गया, वहाँ से C O H
H double bond O H.
C double bond हो गया ये। फिर क्या बनेगा प्रोडक्ट, प्रोडक्ट तो अब मैं सीधे बनाऊँगा, हाँ एच पॉजिटिव एच पॉजिटिव करने के बाद अब मैं शॉर्टकट थोड़ा मार रहा हूँ। इसके बाद सी एच थ्री सी पे ओ एच बनेगा, H होगा और O C double bond O H, ऐसे भी लिख सकते हैं।
O H.
ये प्रोडक्ट बनेगा, समझ आ रहे हैं?
Yes sir.
अब और एक Reaction करेंगे।
Sir.
ये देखिए, ये वाला अगर आपको आ गया एग्जाम में, एक मिनट, इसको क्या हो गया, फिनाइल रिंग एक है, इसके साथ आपका सी डबल बॉन्ड ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ है, इसके बाद फिर से एक फिनाइल रिंग है, इसके साथ नाइट्रो जुड़ा हुआ है। अब बताओ, ये कहा गया है पहले हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करना है, सेकंड में आपको एच पॉजिटिव के साथ। क्या बनेगा, इसको समझ सकते हैं आप? कौन सा ज्यादा है, ए की बी?
Yes sir.
किस पे अटैक करेगा?
A.
B sir.
हाँ,
B.
S A.
ए की B?
B.
A electron A.
NO2 electron withdrawing.
ए कौन बोल रहा है, बी कौन बोल रहा है भाई? ए, ए, ए पे अटैक करेगा, हाँ या ना?
No sir.
B पे अटैक करेगा?
Yes sir.
Yes, because this phenyl ring, ये फिनाइल बिल्कुल ऐसे ही है, ये जो फिनाइल रिंग है एक नाइट्रो ग्रुप से जुड़ा हुआ है जो कि electron Withdrawing in nature है, है ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, हाँ, माइनस आर इफेक्ट दिखाता है, जिसकी वजह से इस रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगा तो ये और इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, जिसकी वजह से इसका इलेक्ट्रोफिलिसिटी इंक्रीज हो जाएगा, Electrophilicity increase हो जाएगा।
NO2 is electron withdrawing. Withdrawing group. Yes sir. Yes sir. Increase होगा.
फिर अब इसको तो बस वही कम, ये वाला कमजोर कड़ी चाहिए, यहीं पे अटैक करेगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा? प्रोडक्ट मैं सीधे बना दूं,
Yes sir.
Yes sir.
Product सीधे बनाएँगे, बाकी आप बाद में ये कर लेना, ठीक है। और ये प्रोडक्ट बनाने से पहले एक मिनट, मुझे इसको ये करना पड़ेगा एक चीज।
एक इसको करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा प्रोडक्ट बन रहा है। ये यहाँ से यहाँ निकल जाएगा ना। तो ओ पे कौन से चार्ज आएगा? या sorry C O H H आ रहा है ना? O
O negative.
H आ रहा है। इसके साथ ये है। ये ये जुड़ा है ना?
Yes sir.
अब ये क्या, ये यहाँ पर, ये ये वाला याद रखना, ये यहाँ पे क्या करेगा? माइग्रेट करेगा।
Mm.
कर सकते हैं? फिर इसके बाद क्या प्रोडक्ट बनेगा फिर?
Yes, sir.
फिर प्रोडक्ट बनेगा ये। अब आपको ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बेंजीन को इस टाइप का होगा तो फिनाइल हम ऐसे लिख सकते हैं।
C
Phenyl pH yes sir.
और लेकिन इसको तो अब लिखना पड़ेगा। NO2 है इसमें।
NO2.
NO2 और C double bond O क्योंकि ऐसे आएगा।
C double bond O O H.
बस, ठीक है।
Yes.
और एक क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, और एक प्रॉब्लम।
Mm.
एक ये है, फिनाइल रिंग है, इसके साथ ओ आर जुड़ा हुआ है, हल्का ऑक्साइड इसके साथ जुड़ा हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ और इसके साथ क्या लगा दें, हाँ यहाँ पे मेटा पे क्लोरीन है, मेटा पे तो मेटा पे क्लोरीन है, एक ये है। दूसरा क्या है इसमें और एक क्वेश्चन, एक में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ही रखते हैं, ये है।
Example, poem, fiction, non-fiction.
तीसरा और एक है, मेटा पे नाइट्रो रखते हैं। ये तीन क्वेश्चन है, कर सकते हैं इसको,
Yes sir.
कर सकते हैं ना, तो इसको हम लिखेंगे
Yes, sir. Uh, C double bond O H.
गाओ फर्स्ट में कहीं प्रॉब्लम है क्या?
No sir.
No, sir.
अच्छा अच्छा ठीक है, तो इसको आप लोग कर लेना है, नोट किया इसको, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है।
Yes sir. Yes.
हो गया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, फिर आज इतना ही डिस्कस करते हैं फिर तो, है ना? तो thank you.
Yes sir.
तो दो रिएक्शन काफ़ी है आज के लिए, इसको प्रैक्टिस कर लेना, इस जो क्वेश्चन मैंने दिया है तो फटाफट से करके मैं देख लेता हूँ आप लोगों ने कितना समझा है। ठीक है, बस यहाँ पे आपको ये समझना है कि आ,
Yes sir.